आज हम आपको present perfect tense के negative sentence के बारे में बताने जा रहे हैं इसके पहले हमने आपको present perfect tense के affirmative sentence के बारे में बताया था तो उसकी ये पहचान थी कि इन present perfect tense के जो बाक्य होते हैं उनके अंत में चुका है चुकी है चुकी है लिया है दिया है ये इस तरहे के जो शब्द हैं वो आते हैं और जो present perfect tense के जो negative sentence होते हैं उन बाक्यों में not शब्द और जुड़ जाता है यानि कि पूरे sentence तो वही रहते हैं जिसके आखरी में चुका है चुकी है ऐसी यह शब्द आते हैं लेकिन इनके बीच में not शब्द और जुड़ जाता है और दूसरा है इसका कि he, she, it noun के साथ has और you, we, they के साथ have का प्रयोग करते हैं तो यतना आपको समझ में आ गया होगा इसका फॉर्मूला है subject plus has या have plus not plus worth की that bomb और plus object तो यह इसका फॉर्मूला हो गया है अब इसके आधार पे हम इसके जो है sentence वो complete करेंगे पहला है मैं पतंग नहीं उड़ा चुका हूँ तो I I की साथ have लगेगा तो I have not verb की third form fly की third form होगी flown a पतंग की काइट तो I have not flown a काइट मैं पतंग नहीं उड़ा चुका हूँ दूसरे है सूर्य नहीं निकल आया है The sun helping verb has सूर्य एक वचन है The sun has not rise की third form risen The sun has not risen तीसरा है तुमने अपना पार्ट याद नहीं किया है तुमने अपना पार्ट याद नहीं किया है अब यहाँ पे तुमने के लिए हमने you शब्द का उपयोग किया है और you के साथ लिखा हुआ है साथ में अपना तो यहाँ पे अपना पार्ट के लिए हम यहाँ पे लिखेंगे your lesson यो जियने अपना हो तो your आता है और I के साथ my use करते है फोर्थ है पढ़ाई ने कुर्सी नहीं बनाई है तो बढ़ाई एक वचन है तो उसके साथ बढ़ाई की लिखेंगे हम कारपेंटर हैज, हेल्पिंग बर्ब, नॉट बनाई की मेड की थर्ड फॉर्म भी मेड ही होती है दा चेयर पांचवा है वे नहीं सोए हैं वे की होगी दे और दे के साथ लगता है है दे हैब नॉट और स्लीप, सोना की स्लीप और स्लीप की थर्ड फॉर्म स्लेप्ट ये हो गया ये हमारे पांच जो सेंटेंस वो कम्टीट हो गया है और ये फॉर्मूला है हमारा और आशा है आपको ये सेंटेंस समझ में आ रहे होंगे तो अब मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइ बाइ टेक केर सी यू अगें अगर ये हमारे लिए बाइ रहे होंगे जेए रहे होंगे प्रॉट